नमस्कार दोस्तों, CGPSC Mains Programme में आपका स्वागत है। मैं हूं अरुण सिंह और आज हम बात करेंगे घरेलू हिंसा अधिनियम 2005 के संबंध में। तो सबसे पहला जो प्रश्न हमने दिया था वह यही दिया था कि घरेलू हिंसा होती क्या है। घरेलू हिंसा होती क्या है, घरेलू हिंसा से आप क्या समझते हैं या इसे परिभाषित कीजिए। तो देखिए, घरेलू हिंसा जब आप डिफाइन करेंगे तो आप कुछ बातों का ध्यान रखेंगे। वे कौन-कौन सी बातें हैं। सबसे पहली बात यह है कि घरेलू हिंसा जो होगी वह घर के किसी व्यक्ति से होगी कहेंगे तो वे कौन-कौन से लोग होंगे। वे ऐसे लोग होंगे जिनके साथ किसी महिला का रक्त संबंध होगा। तो सबसे पहला पॉइंट आएगा रक्त संबंध का। दूसरा आएगा कि उस महिला का वैवाहिक संबंध हो किसी के साथ, यानी कि पति पत्नी का रिलेशन हो, या दत्तक संबंध हो, मतलब कि वह पारिवारिक रूप से कहीं ना कहीं उसके साथ जुड़ी हुई है। तो ये तीन लोग इसके अंतर्गत आते हैं। दूसरा कि घरेलू हिंसा के अंतर्गत होगा क्या-क्या, कि किसी महिला को शारीरिक, मानसिक और आर्थिक रूप से उसके जीवन में किसी प्रकार का कष्ट पैदा किया जाएगा। ठीक, यहाँ पर भी तीन पॉइंट हैं कि शारीरिक, मानसिक और आर्थिक रूप से किसी महिला को क्या किया जाएगा, जीवन को कष्ट पैदा किया जाएगा। और जो उसमें चीज़ें आएंगी वे हैं कि शारीरिक, लैंगिक और भावनात्मक दुर्व्यवहार। तो इस तरीके से आप देख रहे हैं तीन तीन पॉइंट के तीन पॉइंट हमने बनाए। अब इसको मिलाकर आप अपना आंसर लिखेंगे किसी महिला को क्या हो रहा है, शारीरिक, मानसिक और आर्थिक उसके जीवन में कष्ट पैदा किया जा रहा है। कौन कर रहा है, तो उसके रक्त संबंध, विवाहेतर संबंध और दत्तक संबंध। और इस तरीके से क्या हुआ, उसके साथ शारीरिक, भावनात्मक और लैंगिक रूप से दुर्व्यवहार किया जा रहा है। तो अगर ऐसी सिचुएशन है तो वह क्या आता है, घरेलू हिंसा के अंतर्गत आता है। और आप इन सब पॉइंट्स को अपने उत्तर में शामिल करेंगे। हमारा अगला प्रश्न था कि घरेलू हिंसा अधिनियम 2005 के माध्यम से महिलाओं को कौन-कौन से अधिकार मिले हुए हैं। तो आप जब इस अधिनियम को देखेंगे तो इस अधिनियम की धारा 8 और 10 में दो अधिकारियों का वर्णन है, संरक्षण अधिकारी एवं सेवा प्रदाता अधिकारी। तो संरक्षण अधिकारी और सेवा प्रदाता अधिकारी का यह कर्तव्य होगा कि वह महिला जो घरेलू हिंसा से पीड़ित है उसे वो क्या करेंगे, मजिस्ट्रेट के सामने प्रस्तुत करेंगे या मजिस्ट्रेट तक पहुंचने में उसकी मदद करेंगे। और उनके कर्तव्य होंगे कि उस महिला के लिए आवास की व्यवस्था करना तथा उसके आर्थिक सहयोग प्रदान करना, यह भी उनका कर्तव्य होगा।
साथ जैसे कि आप देखें कि छत्तीसगढ़ में सखी वन स्टॉप सेंटर, तो सखी वन स्टॉप सेंटर के माध्यम से कोई भी महिला जो घरेलू हिंसा से पीड़ित है उसे आवास और आर्थिक सहायता प्रदान की जा रही है। तो इस प्रकार से देखते हैं कि इस अधिनियम के बाद ही सखी वन स्टॉप जैसे सेंटर बनाए गए और इनके माध्यम से महिलाओं को संरक्षण प्रदान किया गया। और क्या-क्या इसमें अधिकार दिए गए हैं महिलाओं को, तो और अगर आप देखें तो आपने क्या दिया है, उन्हें आवास और आर्थिक सहायता प्रदान की। अब साथ ही आप उन्हें यह भी कहते हैं कि वे चाहें तो जिस हिंसा से वे पीड़ित हैं उसकी शिकायत पुलिस से कर सकती हैं। साथ ही उन्हें निःशुल्क रूप से विधिक सेवा प्रदान की जाएगी, मतलब एक वकील भी उन्हें प्रदान किया जाएगा। साथ ही उन्हें वकील के माध्यम से जिन्होंने उसके खिलाफ हिंसा की है उसके खिलाफ वे केस दायर करने के भी उनको अधिकार होता है। विधिक जो सेवा प्रदान की गई और साथ ही जो संरक्षण अधिकारी और सेवा प्रदाता अधिकारी हैं वे उनके स्वास्थ्य का ध्यान रखना, उन्हें आवास देना, उन्हें भोजन प्रदान करना, इनका भी ध्यान रखेंगे। और साथ ही साथ जो हमने कहा था कि महिला के, के साथ किसी प्रकार के शारीरिक, मानसिक और लैंगिक दुर्व्यवहार ना हो, इसका भी ध्यान रखा जाएगा। तो इस तरीके से आप देखें तो ये घरेलू हिंसा अधिनियम 2005 के माध्यम से महिलाओं को दिए गए अधिकार हैं कि वे इनके माध्यम से क्या कर सकते हैं, हिंसा से बच सकती हैं। यदि उनके साथ इस तरीके का किसी तरीके का दुर्व्यवहार हुआ है तो उनको ये अधिकार होंगे। हमारा अगला प्रश्न था सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955 के संबंध में। हमने कहा था कि सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम की प्रमुख विशेषताओं को बताइए कि सिविल अधिकार संरक्षण 1955। अगर आप इसे देखें तो हमने भारतीय संविधान के आर्टिकल नंबर 17 में, आर्टिकल 17 में हमने ये कहा था कि अस्पृश्यता का निवारण किया जाएगा, भारतीय समाज में अस्पृश्यता या छुआछूत अब नहीं होगा। परंतु नहीं होगा हमने यहाँ कहा संविधान में, लेकिन ऐसे कोई नियम नहीं बनाए और ना ही हमने अस्पृश्यता को सही रूप से डिफाइन किया कि अस्पृश्यता है क्या, और मान लीजिए कोई ऐसा व्यवहार करता है तो उसे क्या दंड होगा, यह भी हमने नहीं बताया था। तो इसलिए हमने 1955 में इस संबंध में नियम बनाए। तो ऐसा कह सकते हैं यहाँ कि सिविल संरक्षण अधिनियम जो 1955 है वह अस्पृश्यता संबंधी व्यवहारों के लिए क्या करता है, दंड का प्रावधान करता है। यह बेसिकली दंड से संबंधित है। अब यहाँ पर यह भी डिफाइन किया गया है कि अस्पृश्यता है क्या। तो अगर आप अस्पृश्यता को देखें, और यही इसकी विशेषताओं में भी है इस अधिनियम के, कि सबसे पहली अस्पृश्यता तो बताई गई है वह बताई गई है धार्मिक अस्पृश्यता। तो धार्मिक अस्पृश्यता जब आप देखते हैं तो धार्मिक अस्पृश्यता में ये कहा गया है कि किसी मंदिर या किसी पूजा के स्थान पर या किसी नदी या तालाब जिसे धार्मिक रूप से पवित्र माना जा रहा है और किसी विशेष जाति या धर्म के लोगों को वहाँ जाने से रोका जा रहा है, तो वह क्या आ जाएगा, अस्पृश्यता के अंतर्गत आ जाएगा। खासकर यह जातिगत मामलों पर अधिक लागू होता है कि किसी को छुआछूत की भावना के आधार पर किसी पूजा स्थल पर, किसी मंदिर पर या किसी नदी या तालाब जो धार्मिक रूप से पवित्र माने जा रहे हैं वहां जाने से रोका जा रहा है। दूसरी बात है इसमें सामाजिक अस्पृश्यता के संबंध में कि किसी व्यक्ति को किसी होटल में, किसी सिनेमा घर में या किसी दुकान में किसी चीज़ का क्रय करने पर या जाने के लिए क्या किया जा रहा है, वहाँ रोका जा रहा है या उसके साथ ऐसा व्यवहार किया जा रहा है जो कि सामाजिक रूप से सही नहीं है, अर्थात उसके साथ छुआछूत की भावना की जा रही है, तो वहाँ भी क्या होगा, वहाँ भी ये दंड के भागी होंगे। यहाँ सब में दंड का प्रावधान किया गया है। वैसे दंड का प्रावधान कितना किया गया है, एक माह से छः माह तक क्या हो सकती है, ऐसे व्यक्ति को सजा हो सकती है जो किसी के प्रति छुआछूत की भावना रख रहा है या ऐसा कोई कार्य करता है जिसके माध्यम से किसी विशेष वर्ग को किसी धार्मिक या सामाजिक स्थान पर जाने से रोका जा रहा है। तीसरा पॉइंट कहा गया है इसमें कि किसी व्यक्ति को अस्पताल या किसी शैक्षणिक स्थान पर जाने से नहीं रोका जा सकता और यह आप किसी जातिगत कारणों से तो बिल्कुल भी नहीं कर सकते। अगर यहाँ भी आप ऐसा करते हैं तो यहाँ भी आपको एक से छः माह की सज़ा हो सकती है। साथ ही यह भी कहा गया इस नियम में कि विधि के विरुद्ध कोई श्रम लिया जाता है यदि, जैसे कि एक बेगारी प्रथा थी कि जो लोग दूसरी जातियों से संबंधित थे वे क्या करते थे, वे अन्य लोगों को शोषित कर लेते थे और उनसे काम कराया करते थे और उनको उचित मेहनताना नहीं दिए देते थे या उन्हें मेहनताना ही नहीं देते थे। कोई व्यक्ति यदि कार्य कर रहा है तो उसे वेतन मिलना चाहिए और यदि कोई ऐसा करता है कि उसकी जातिगत कारणों से या विधि के विरुद्ध ऐसा कोई श्रम लेता है तो उसे भी दंड दिया जा सकता है और यह भी अस्पृश्यता के अंतर्गत आता है। तो ये मुख्य रूप से चार बातें यहाँ पर बताई गई। अगली बात जो कही गई है वह यह कहा गई है कि जो सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम के तहत अपराध किए गए हैं या अस्पृश्यता की गई है वे संज्ञेय अपराध की श्रेणी के अंतर्गत आते हैं। तो संज्ञेय अपराध क्या होते हैं? तो ऐसे अपराध जिनमें एफआईआर की जाएगी और पुलिस अधिकारी बिना किसी वारंट के भी जो उस व्यक्ति के खिलाफ शिकायत की गई है उसे गिरफ्तार कर सकते हैं।
अगर यह असंज्ञेय होता तो किसी व्यक्ति को गिरफ्तार करने के लिए वारंट की जरूरत होती, बट सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम के अंतर्गत जो अपराध किए जाते हैं उनको संज्ञेय अपराधों की श्रेणी के अंतर्गत रखा गया है और इसके तहत किसी तरीके के वारंट की जरूरत नहीं है और पुलिस अधिकारी ऐसे व्यक्ति को गिरफ्तार कर सकते हैं। साथ ही ऐसे अपराधों को सिविल न्यायालय के अंतर्गत पेश किया जाएगा और वहीं पर इसके दंड का प्रावधान किया जाएगा। अब आप और इसमें लिख सकते हैं कि यह जो अधिनियम है वह संपूर्ण भारत के ऊपर लागू होता है और इस अधिनियम में संशोधन करने का अधिकार केंद्र सरकार के पास है। तो इस तरीके से आप देखते हैं तो कुछ प्रमुख विशेषताएं हैं जहां पर अस्पृश्यता को डिफाइन किया गया है और संज्ञेय अपराधों के आधार पर और केंद्र सरकार इस नियम को लागू करती है, ये कुछ विशेषताएं आप बता सकते हैं। अब हमने ये कहा था कि सामाजिक रूप से इसने किस प्रकार से समाज को बदला है, तो जब से यह नियम लागू हुआ है तब से समाज में बहुत अधिक परिवर्तन आया। तो जो हमने शुरू के चार पॉइंट कहे, जहाँ हमने कहा कि धार्मिक स्थल या मंदिर में जाने से मनाही आप नहीं कर सकते, तो उसके पहले ऐसा था, परंतु इस अधिनियम के लागू होने के पश्चात धीरे-धीरे ये ब्रेक होना स्टार्ट हुआ और आप वर्तमान परिस्थितियों में पाते हैं कि किसी भी व्यक्ति को किसी मंदिर या पूजा स्थल में जाने से रोका नहीं जाता है। तो सबसे पहले सामाजिक परिवर्तन तो यही आया कि हर व्यक्ति अब पूजा स्थल या मंदिर में जा सकता है। दूसरा, हमने ये आपसे कहा था कि किसी सामाजिक स्थान पर या होटल में या सिनेमा में जाने से नहीं रोक सकते, तो यह भी आप वर्तमान में देख रहे हैं कि नहीं रोका जाता। तीसरा, हमने कहा कि किसी शैक्षणिक स्थान या अस्पताल में नहीं रोका जा सकता, तो यह भी आप वर्तमान में देख रहे हैं। साथ ही आप देख रहे हैं कि जो बेगारी की प्रथा थी वह लगभग लगभग खत्म होने की कगार है। कुछ प्रदेशों के बहुत ही पिछड़े इलाकों में निश्चित रूप से कहीं-कहीं ये बात आती है कि वहाँ बलात् श्रम लिया जा रहा है, परंतु संपूर्ण भारत में इसे देखा जा रहा है कि बेगारी की प्रथा लगभग खत्म हुई है। तो इस तरीके से आप देखें तो ये परिवर्तन आए हैं। साथ ही आप इसमें देखते हैं कि जो जातिगत समस्याएं थी वे भी कहीं ना कहीं ब्रेक हुई हैं और समाज में जो छुआछूत की भावना थी वह काफ़ी शिथिल हुई है। तो सामाजिक रूप से प्रत्येक जाति वर्ग का क्या हुआ है, उत्थान हुआ है। तो ये कुछ सामाजिक परिवर्तन हुए हैं। तो इस प्रकार से देखते हैं कि सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम ने छुआछूत की भावना को दूर किया है और लोगों को सशक्त किया है और लोगों को मिलजुल कर रहना सिखाया है। इसे आप इस तरीके से भी देख सकते हैं। तो इस तरीके से हमने तीन क्वेश्चन Discussion Community में दिए थे और हमने इन तीनों प्रश्नों पर अपना डिस्कस कर लिया हुआ है। अब मैं आपको बता दूं कि हम मुख्य परीक्षा की तैयारी कर ही रहे हैं और अगर आप या आपके दोस्त प्रारंभिक परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो हमारे द्वारा मोबाइल कोर्स बनाया गया है प्रारंभिक परीक्षा के लिए, जिसका वर्तमान में डिस्काउंट दिया जा रहा है और आपको यह मोबाइल कोर्स इकतीस सौ पचास रुपये में मिल जाएगा।
इस कोर्स में हमने CGPSC PRE के सभी विषयों को, जिस छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन हो, इतिहास हो, संविधान हो, साइंस हो, मैथ्स रीजनिंग हो या लैंग्वेज का कोई सब्जेक्ट हो, हिंदी, छत्तीसगढ़ी लैंग्वेज, इन सभी को शामिल किया है और इनके 200 घंटे से अधिक का वीडियो बनाया हुआ है। इस मोबाइल में साथ में आपको क्या मिला, हमने जितनी बुक प्रकाशित की है उन सभी बुक को आपको डिजिटल फॉर्मेट में पढ़ने के लिए मिल जाएगा और साथ में ही हमने प्रैक्टिस के लिए 3000 क्वेश्चन दिए हुए हैं। तो ये सब चीज़ें आपको इकतीस सौ पचास रुपये में मिल जाएंगी। तो अब हम यह समझते हैं कि किसी को कोचिंग जाने की आवश्यकता तो नहीं है, आप यह हमारा मोबाइल कोर्स ले सकते हैं। धन्यवाद।
CGPSC की संपूर्ण तैयारी के लिए competition community के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।